लॉकडाउन के कारण राज्य में पान मसाला और तंबाकू उत्पाद पर फ़िलहाल प्रतिबंध है, लेकिन फिर भी कुछ व्यापारी चोरी छिपे इसकी कालाबाजारी कर रहे हैं, जिनके खिलाफ जीएसटी एंटी इवेजन टीम कार्रवाई करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ रही। जी हाँ, इसी कड़ी में Jhunjhunu की टीम ने शहर के दो नंबर रोड स्थित एक ट्रांसपोर्ट कंपनी के गोदाम पर कार्रवाई की और एक ट्रक से करीब साढ़े तीन लाख रुपए की कीमत का पान मसाला और तंबाकू उत्पाद जब्त किया है। संयुक्त आयुक्त रामेंद्र शर्मा ने इस पर बताया कि मुखबिर की सूचना पर टीम ने यह कार्रवाई की, जहां किराना के माल की आड़ में तंबाकू उत्पाद की सप्लाई यहां पर की जा रही थी।
Jaipur से एक Jhunjhunu आ रही ट्रांसपोर्ट कंपनी के वाहन को चेक किया और उसमें ये मुखबिर से सूचना मिली थी कि इसके नीचे पान मसाला हो सकता है, तो गाड़ी को अनलोड करवाकर जांच करने पे पाया कि उसमें दिलबाग और तानसेन ब्रांड पान मसाला के कुछ नग नीचे रखे हुए थे छुपाकर। गाड़ी को सीज कर लिया गया है और कर भवन में खड़ा कर दिया गया है। <clears throat> इसकी, इसका वैल्यूएशन किया जाएगा और उसके बाद जो भी इसका मालिक सामने आएगा उस पर जुर्माने की कार्रवाई की जाएगी।